एक हरे भरे जंगल में अनिका नाम की एक छोटी चींटी सभी आकारों के प्राणियों के साथ रहती थी। अनिका अपनी चतुराई और अपने दयालु दिल के लिए जानी जाती थी, जो उसके सभी साथी जंगल निवासियों तक फैली हुई थी। एक दिन खोजबीन करते हुए अनिका को पेड़ों के बीच से एक गहरी गड़गड़ाहट गूंजती सुनाई दी। ध्वनि के बाद उसने राजू को पाया, जो एक विशाल और राजसी हाथी है, जो एक गंदे गड्ढे में फंसा हुआ है। राजू की आंखों में उसकी हताशा झलक रही थी और मदद के लिए उसकी गुहार अनिका के दिल को छू रही थी। जल्दी से सोचते हुए अनिका ने अपने चींटी दोस्तों को बुलाया। साथ में उन्होंने लंबी घास के तनों को इकट्ठा किया और सावधानीपूर्वक उन्हें एक मजबूत रस्सी में लपेटा। रस्सी को गड्ढे में उतारते हुए उन्होंने राजू को अपनी योजना समझाई। आशा और दृढ़ संकल्प के मिश्रण के साथ राजू ने उनके मार्गदर्शन का पालन किया और अपने चारों ओर रस्सी को सुरक्षित करने में कामयाब रहे। कड़ी मेहनत के साथ चींटियों और हाथी को खींचा गया और खींचा गया जब तक कि राजू को कीचड़ से मुक्त नहीं किया गया। राजू की कृतज्ञता अतुलनीय थी, वो छोटी चींटियों की सरलता और टीम वर्क पर आश्चर्यचकित था। अनिका विनम्रता से मुस्कुराई, ये समझते हुए कि छोटे से छोटा जीव भी महत्वपूर्ण प्रभाव डाल सकता है। दिन हफ्तों में बदल गए और एक तूफान आया जिसने जंगल को बारिश में डुबो दिया। अनिका के घर के डूबने का खतरा था। अनिका जानती थी कि वह राजू के वादे पर भरोसा कर सकती है। वो जल्दी से राजू के पास गई, जो एक आश्वस्त मुस्कान के साथ पहुंचा। अपनी सूंड का उपयोग करते हुए राजू ने सावधानी से अनिका और उसके चींटी साथियों को बाढ़ के पानी से दूर ऊंची जमीन पर उठा लिया। अनिका और राजू का रिश्ता हर गुजरते दिन के साथ मजबूत होता गया। उनकी कहानी जंगल में एक किंवदंती बन गई, जो उन उल्लेखनीय संबंधों का प्रमाण है जो सबसे असंभव साथियों के बीच बन सकते हैं। चींटियों और हाथी ने दिखाया कि जब दिल एकजुट होते हैं तो करुणा और सहयोग किसी भी बाधा को दूर कर सकते हैं।